Booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। दिया bike चलाने को लेकर बहुत उत्सुक है। वो bike चलाने के लिए 16 साल की होने तक का इंतज़ार नहीं कर सकती, खास तौर पर जबकि उसे पता है कि उसकी चित्ती bike चलाती है। चलिए पढ़ते हैं खुद की पहचान बनाने और चुनने की आज़ादी पर आधारित एक सुंदर कहानी। मैं मोटरसाइकिल चलाऊँगी। Original story I want to ride a motorbike by Aarthi Parthasarathy. Hindi में अनुवाद Sandhya, चित्रांकन Rai, प्रकाशन Pratham Books. कहानी सुना रही है Asawari Doshi. ये है दिया। आठ साल की उम्र में उसने एक महिला को bike चलाते हुए देखा था। इस दृश्य ने उसे बहुत प्रभावित किया। नौ साल की उम्र में उसके पिता ने एक वन वे यानी एक तरफा रास्ते पर शॉर्टकट लिया और एक कार चला रही महिला उनके सामने आ गई। भले ही ये उनकी अपनी ही गलती थी, लेकिन वो महिला ड्राइवर कहकर भुनभुनाने लगे। दिया ये कभी नहीं भूल पाई। जब वो ग्यारह साल की हुई तो उसने एक हवाई जहाज में सफर किया जिसे दो महिला पायलट उड़ा रहे थे। वो उड़ान के बाद उनसे मिलने का इंतजार करने लगी और साथ ही उनके साथ फोटो खिंचवाने का भी। बारह साल की उम्र तक वो अपनी सोसाइटी की सबसे बेहतरीन साइकिल चालक बन गई थी। उसने कई दौड़े भी जीती। अब दिव्या चौदह साल की है। उसने तय किया है कि वो पायलट बनेगी, पर पहले वो Motorbike चलाना चाहती है। दिया ने अपने दोस्त शायन को अपनी पसंद की bike चलाने के बारे में बताया। लड़कियाँ Motorbike नहीं चलाती। तुमने अभी तक कितनी लड़कियों को देखा है जो bike चलाती है? शायन ने कहा, बहुत सी लड़कियाँ हैं जो bike चलाती है, तुम्हें बस उनके बारे में पता नहीं है। दिया अपनी अम्मा और अप्पा को अपने bike चलाने के शौक के बारे में बताती रहती है। अप्पा, क्या आपको पता है कि bike चलाना स्कूटर चलाने से ज़्यादा सुरक्षित है? अम्मा, क्या आपने वो लेख पढ़ा जो मैंने आपको भेजा था? भारत में अठारह महिला bike चालक समूह है। समूह के सदस्य साथ मिलकर हर साल लंबी यात्राएँ करते हैं। मैं भी उनके साथ जाना चाहती हूँ। शायन ने मुझे बताया कि उसके चचेरे भाई ने मोटरसाइकिल चलाते हुए दिल्ली से बेंगलुरु तक का सफर तय किया है। कितना अद्भुत है ना? दिया, अगर तुम इसका आधा समय भी गणित के अभ्यास में लगाओ तो तुम अपने टेस्ट में इससे बहुत बेहतर कर सकती हो। जाओ अपने स्कूल की पढ़ाई करो, अप्पा ने कहा। दिया अपने स्कूल की पढ़ाई कर रही थी, तभी अम्मा एक किताब लेकर उसके पास आई।
ये क्या है अम्मा? ये तब की फ़ोटो एल्बम है जब मैं कॉलेज में पढ़ती थी। फ़ोटो देखते हुए दिया बहुत उत्साहित हो गई। क्या Motorbike पर ये अनीता चित्ती है? उसने पूछा। अनीता चित्ती मुंबई में रहती थी। वो अम्मा की पक्की सहेली और दिया की पसंदीदा चित्ती थी। हाँ, ये वही है और ये उनकी bike थी, सिर्फ़ कुछ हफ्तों के लिए उनके पास रही। जब जब अनीता कक्षा में नहीं होती थी, तब तब वो शहर में bike पर घूमते हुए समय बिताती थी। मुझे ये बात पता नहीं थी कि वो भी अपने दोस्त से bike चलाना सीख रही है। उनके पास यामाहा मोटरसाइकिल थी, बड़ी मज़ेदार बात है, लेकिन उनके पास ये bike सिर्फ़ कुछ हफ्तों के लिए क्यों रही? उन्होंने अपने पापा से कॉलेज आने जाने के लिए और खाली समय में कुछ काम करने के लिए एक दुपहिया लेने के लिए पूछा तो उन्होंने पैसे भेज दिए। उन्होंने सोचा होगा कि वो स्कूटर लेंगी, पर उन्होंने ये यामाहा bike खरीद ली थी। दिया चकित थी, साथ ही वो ये भी समझ गई थी कि उसकी अम्मा ने अब तक उसे ये सब क्यों नहीं बताया था। जब चित्ती के पापा को इसका पता चला तो वो बड़े नाराज़ हुए। उन्होंने कहा कि या तो वो मोटरसाइकिल तुरंत बेच दे, वरना उन्हें कॉलेज छोड़कर वापस घर आना होगा। इसलिए अनीता को इसे बेचना पड़ा। इससे वो बहुत दुखी हुई थी। मैं समझ सकती हूँ, दिया ने कहा। मुझे पता है ये फ़ोटो तुम्हें पसंद आएगी, अम्मा ने कहा। अगले कुछ हफ्तों तक दिया अनीता चित्ती और उनके यामाहा के बारे में सोचती रही। उसने अम्मा से पूछा कि क्या वो अनीता चित्ती से बात कर सकती है? दिया ने फ़ोन किया तो फरा आंटी ने फ़ोन उठाया। नमस्ते आंटी, मैं दिया बोल रही हूँ। आप कैसी है? क्या अनीता चित्ती वहाँ पर है? नमस्ते दिया, रुको मैं अनीता को फ़ोन देती हूँ। दिया सीधा अपने मुद्दे पर आ गई। अनीता चित्ती, अम्मा ने मुझे आपके यामाहा bike की फ़ोटो दिखाई, मुझे बड़ी अच्छी लगी। अनीता चित्ती को जवाब देने में कुछ समय लगा। ओ, तुम्हारी माँ के पास अभी भी वो फ़ोटो है? चित्ती, मुझे तो इस बारे में पता ही नहीं था। मुझे Motorbike बहुत पसंद है, पर अप्पा को लगता है कि मुझे ये नहीं चलाना चाहिए। उनको लगता है कि bike लड़कियों के लिए नहीं है। लोग कहते हैं महिलाओं को गाड़ी नहीं चलानी चाहिए। मुझे ये सब बहुत परेशान करता है, दिया ने कहा। क्या आप मुझे सिखाएँगी?
दिया ने झिझकते हुए पूछा। अम्मा सब सुन रही थी और आश्चर्य की बात है कि वो मुस्कुरा रही थी। अनीता चित्ती चकित रह गई। दिया, इसके लिए पहले तुम्हें सीखने का लाइसेंस बनवाना होगा और वो तभी बन सकेगा जब तुम सोलह साल की हो जाओगी। अगले साल मैं सोलह साल की हो जाऊँगी, पर मैं आपसे सीखना चाहती हूँ। क्या आप मुझे सिखाएँगी? इसके लिए पहले मुझे तुम्हारे माता पिता से बात करनी होगी। दिया ने आशापूर्ण नज़रों से अम्मा की तरफ़ देखा। अम्मा ने हाँ में सिर हिलाया। अम्मा ने तो हाँ कहा है और अप्पा को मैं बाद में बता दूँगी जैसे आपने किया था। उसने कहा, नहीं नहीं, तुम्हें कहने की ज़रूरत नहीं है। मैं तुम्हारी अम्मा से बात करती हूँ और फिर हम देखते हैं कि तुम्हारे अप्पा को कैसे मनाना है। आप कितनी अच्छी है चित्ती। मैं जानती हूँ तुम्हारे अप्पा क्यों चिंतित है। तुम्हें याद रखना होगा कि एक व्यक्ति और bike चालक के रूप में सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि सुरक्षा और समझदारी से काम ले। bike चलाना मज़ेदार तो है, लेकिन ये अधिक मायने रखता है कि आप किस तरह के चालक हैं, ना कि ये कि आप कितनी तेज़ bike चलाते हैं। उस रात दिया अपने कमरे से अम्मा और अप्पा की बात सुनती है। तुमने उसे वो फ़ोटो क्यों दिखाए? अब वो उसे नहीं छोड़ेंगी, अप्पा ने कहा। वो आत्मनिर्भर बनना चाहती है, क्या ये अच्छी बात नहीं है? अम्मा ने जवाब दिया। वो बस से भी तो आ जा सकती है, Motorbike की क्या ज़रूरत है? bike चलाना सुरक्षित नहीं है। आपने राहुल को सीखने का लाइसेंस मिलने पर तो बहुत उत्साहित होकर मुबारकबाद दी थी, फिर अब ये दोहरा मापदंड क्यों? दिया उदास हो गई। अप्पा कभी नहीं समझेंगे। अगली शाम शायन और दिया हमेशा की तरह क्रिकेट के मैदान से घर की तरफ़ अपनी साइकिलों पर भागे। शायन रेस जीतने पर इस कदर आमादा था कि गली में एक छोटा बच्चा उससे बाल बाल बचा। मैं साइकिल में भी जीत गया, देखो मैं तुमसे तेज हूँ, शायन ने कहा। क्या कह रहे हो तुम, उस छोटे बच्चे को चोट लग जाती अभी, दिया ने कहा। और इस बात से अनजान कि अप्पा उसे ऊपर से देख रहे हैं, वो उस बच्चे का हाल जानने रुक गई। उस शाम अप्पा ने अनीता चित्ती को फ़ोन किया। कुछ दिनों के बाद अप्पा दिया के कमरे में आए। वो उस समय कंप्यूटर पर कुछ खेल रही थी। मैंने सुना कि तुमने अनीता को फ़ोन किया था। दिया उदास हो गई। मान जाइए ना अप्पा, चित्ती ने कहा है कि वो मुझे सिखाएँगी तो सुरक्षित रहेगा। मैंने इसके लिए बचत करना भी शुरू कर दिया है और वैसे भी bike स्कूटर से ज़्यादा सुरक्षित है, उसके पहिए भी ज़्यादा चौड़े होते हैं। अच्छा, तो तुम्हें bike के बारे में इतनी सारी बातें पता है, पर तुम्हें हेलमेट के बारे में कितना पता है? अप्पा ने पूछा।
दिया असमंजस में पड़ गई। सुरक्षित रहने के लिए तुम्हें सबसे पहले एक हेलमेट खरीदना पड़ेगा, अप्पा ने कहा। आपका मतलब है चित्ती मुझे सिखा सकती है? हाँ, अगर तुम सीखना ही चाहती हो तो अगले साल मुंबई जाकर सीख लेना। अप्पा आप बहुत अच्छे हैं, दिया ने अप्पा को गले लगा लिया। लेकिन एक शर्त है, तुम जब पायलट बन जाओगी तो मुझे हर जगह घुमाओगी। मुझे भी, अम्मा ने कहा। हाँ जरूर, पर उससे पहले मोटरसाइकिल पर घुमाऊंगी, दिया ने कहा। दुनिया की प्रमुख महिला bike चालक एनी लंडनडेरी संयुक्त राज्य अमेरिका की एक लातवियाई अप्रवासी थी जो सन अठारह सौ चौरानवे पंचानवे में दुनिया भर में साइकिल चलाने वाली पहली महिला बनी। अमेरिकी नागरिक अधिकार नेता सुजैन बी एंथोनी ने सन अठारह सौ छियानवे में लिखा था, मुझे लगता है कि साइकिल ने महिलाओं को मुक्ति दिलाने में दुनिया के किसी भी चीज़ से अधिक काम किया है। ये महिलाओं को स्वतंत्रता और आत्मनिर्भरता की भावना देता है। सन 1930 के दशक में एक अफ्रीकी अमेरिकी महिला मोटरसाइकिल चालक बेसी स्ट्रिंगफील्ड ने अनगिनत बार अमेरिका में दौड़ लगाई और यहाँ तक कि पुरुषों की मोटरसाइकिल दौड़ में भी प्रवेश किया। जब उन्हें पता चला कि वो एक महिला थी तो उन्हें पुरस्कार देने से इनकार कर दिया गया। वास्तुकार और मोटरसाइकिल चालक एल्स्पेथ बेयर्ड को सन उन्नीस सौ बयासी चौरासी के बीच मोटरसाइकिल पर दुनिया का चक्कर लगाने वाली महिलाओं में सर्वप्रथम माना जाता है। रोशनी शर्मा कन्याकुमारी से कश्मीर तक मोटरसाइकिल चलाने वाली पहली भारतीय महिला है, जिन्होंने सन 2014 में ये उपलब्धि हासिल की। सन 2018 में सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ की सीमा भवानी या बॉर्डर ब्रेवहार्ट्स से जुड़े सभी महिला bike चालक पहली बार भारतीय गणतंत्र दिवस परेड का हिस्सा बने। आप सुन रहे थे कहानी मैं मोटरसाइकिल चलाऊंगी, जिसे लिखा था Aarthi Parthasarathy ने, हिंदी में अनुवाद Sandhya, और कहानी सुना रही थी Asawari Doshi books that speak पर। आप अगर Booksthatspeak को सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप support dot books that speak dot com पर ज़रूर आइएगा। शुक्रिया।